देश भर में करोना वाइरस का कहर बढ़ता ही जा रहा है वहीं मध्य परदेश के इधार जीले में भी करोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बरकर 40 हो गया है धार के जीला भोच अस्पताल के आईसुलेशन वाड में भरती एक साथ वर्षे करोना संदिक्द की मोथ हो गई सीवेल सर्जन डॉक्टर अनिल वर्मा ने बताया कि 60 वर्षे बुजूर्ग नालचा ब्लोक का रहने वाला था और 20 अपरेल से जीला अस्पताल के आईसुलेशन वाड में भरती था बुजूर्ग को सर्दी खासी के साथ ही कार्डिक प्रोब्लम भी थी जिसका उप्चाल चल रहा था बुजूर्ग को करोना वाइरस संदिक्द मान कर उसके सैंबल भी जांच के लिए भेजे गए थे प्रंतु अभी तक रिपोर्ट प्राप्त नहीं हुई है वही इसे होगा के रिपोर्ट पॉजिटिव आती है यह नेगिटिव आपको बता दे कि धार जीले में करोना वाइरस के मरीजों की संख्या बढ़कर 40 हो गई है वहीं धार जीले के कुक्षी और सरदारपूर में देज रात को कर्फ्यू की घोशना भी की गई वध्य परदेश से स्टेट हैट अमर वर्मा की रिपोर्ट आज एक अमरत्यू भी हुई है लेकिन यह है कि वह बीस सारेक से हमारा पास में एडमिट था है इस वलेशन के अंदर मगन ना में उसका मगन पिता बाला और नालचा बलॉप करेने वाला है इसको एक के इन हमारा पास में आया था और जिसको कुछ काडिक कंप्लेइन और कुछ रिस्करिकी कंप्लेयन थी लेकिन हम एक उसको सार्थ्ट लूड कोश सकता है वह सेंपध wanna एक मैंन सेंपल भी करा लिया था जबसे हमारे निगामे में वामारी निगरानी के अंदर यहां पोप्चार रहता था आज अचनव उसकी तबे थोड़ी सी खराब और उसके बाद में उसकी मत्य होगी चुकि उसके सेंपल भेजा जा चुका था इसलिए उसको जो हमने जो प्रशाशन के जो गाइड लाइन हैं उसके हैं उसके हैं संदी ही लेटेस्ट रबरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइज, शेर और सुच्क्राइब करें हैं धन्यवारी झाल